दोस्तों हम सब इस बात से तो वाकिफ ही हैं कि आज की समय में छोटी से छोटी चीजों से लेकर बड़ी बड़ी मशीन्स तक हम पूरी तरह बिजली पर निर्बर हो चुके हैं और अगर चंद मिनिटों के लिए इलेक्रिसिटी गायब हो जाए तो पूरी दुनिया पोज मोट पर आ जाएगी और इस अविशकार के लिए दुनिया एडिसन को याद कर दिया पर क्या आप जानते हैं कि एक और बड़ा विज्ञानिक है जिसने हमें बिजली पहुचाने के लिए अपनी पूरी जिंदगी बरबाद कर दी लेकिन फिर भी उसे वो इस्थान नहीं मिल पाया जिसके वो हकदार थे तो कौन था वो और आखिर क्यों पूरी दुनिया उसे भूल चुकी है आज हम फैक्ट स्टोरी पर आपको इतिहास के दो बड़े विज्ञानिकों के बारे में जानकारी देंगे और उनके आमने सामने टकराने की कहानी भी सुनाएंगे आज की वीडियो काफी इंट्रस्टिंग होने वाली है तो इसे लास्ट तक जरूर देखना दोस्तों आपने आज तक इतिहास में हुई कई वार्स के बारे में सुना होगा लेकिन साइंस के इस वार के बारे में शायद ही आपको जानकारी होगी मशूर साइंटेस्ट थॉमस एडिसन और निकोला टेसला दोनों ही मानव सभ्यता को बदलना चाहते थे और इसी बीच हो गई एक जंग की शुरुआत जिसे आज हम दे वार ओफ करेंट्स के नाम से जानते हैं और इसके परिणाम स्वरूप किसी एक की जिंदगी बरबाद हो गई और बाकी सभी की जिंदगी हमेशा के लिए बदल गई इस जंग के बारे में जाने उससे पहले आईए घड़ी की सुई को थोड़ा पीछे लेकर चलते हैं साल था 1956 का जहां एक रूड़ीवादी रोमन कैथलिक चर्च के पादरी के यहां एक बच्चे का जन्म हुआ इसका नाम निकोला टेसला रखा गया निकोला अपने स्कूली दिनों से ही काफी होश्यार थे बताया जाता है कि वो गड़ित के मुश्किल से मुश्किल सवालों को अपने मन में ही हल कर लीते थे किताबे पढ़ने के शौकीन निकोला आठ भाशाओं के जानकार थे युनिवरसिटी में मैथमेटिक्स, फिलोसिफी और फिजिक्स की पढ़ाई करने गए लेकिन इन्होंने डिग्री कंप्लीट नहीं की ड्रॉप आउट करने के बाद ये छोटे मुटे जॉब्स करने लगी ऐसे ही जब वो एक जगह जॉब कर रहे थे तब उन्होंने मशूर थॉमस एडिसन के डीसी जनेरेटर में एक गलती ढूंडी और उस कमी को कड़ी मेहनत के बाद ठीक कर दिया और आखिरकार उसने कुछ ऐसा किया जिससे बड़ी आसानी से बिजली की शक्ती के साथ साथ बिजली का फैलाव भी बढ़ाय जा सकता था जोकि पहले मुम्किन नहीं था उसके बॉस से लेटर फ रिकमेंडिशन लेकर वो अमेरिका एडिसन से मिलने निकल पड़े अमेरिका पहुचने के बाद वो एडिसन से मिलने गए जो उस वक्त के सबसे बड़े इंवेंटर हुआ करते थे क्योंकि वो एडिसन ही थे जिन्होंने साल 1889 में अपनी छोटी सी लेबरेटरी में पहली बार हाई रिसिस्टेंस इनकेंडिसेंट इलेक्ट्रिक लाइट को बनाने में सक्चस हासिल किया था लेकिन अभी हर घर में बिजली पहुचाने का सपना एडिसन का पूरा नहीं हुआ था उनके सामने सबसे बड़ा चैलेंज ये था कि आखिर वो बिजली को हर घर तक पहुचाएं कैसे बस अपने इसी मकसद को बूरा करने में वो जुट गए थे और उन्हें उसमें काम्याबी भी हासिल हुई साल 1882 में उन्होंने दुनिया का सबसे पहला सेंट्रल पावर प्लांट बनाया जो डिरेक्ट करेंट को प्रिडियूस करता था अभी हर घर में बेजली नहीं पहुच पाई थी क्योंकि डिरेक्ट करेंट को पावर हाउस से आधे मील दूर तक भेजना मुम्किन नहीं था हाला कि एडिसन ने बिजनसमें से कॉन्टेक्ट कर कई प्रोजेक्ट किये ऐसे में एडिसन ने टेसला को अपने जनरेटर और मोटर को अच्छा बनाने की चनौती दी उन्होंने टेसला से कहा अगर वो ऐसा करते हैं तो एडिसन उन्हें कई हजार डॉलर देंगे लेकिन जब टेसला ने इस चैलेंज को सक्सेस्फुली कम्प्लीट किया तो एडिसन अपने वादे से मुकर गए इसका रण निकोला टेसला और एडिसन के बीच मतभेद हो गया और टेसला ने वहां से नौकरी छोड़ दी अब टेसला ने अपनी अलग कमपनी चालू करने का निर्डे लिया लेकिन जिस इंसान के पास रोज मरा की जिंदगी गुजारने के लिए पैसे नहीं थे वो भला कैसे खुद की कमपनी के शुरुआत कर सकते थे ऐसे में उनके AC करेंट के आइडिया को लेकर वो अमेरिकन बिजनसमेन जौर्ज वेस्टिंग हाउस के पास गए और उन्हें इस बारे में बताया तो वो समझ गए कि आगे जाकर ये पूरी दुनिया को बदल सकता है उन्होंने इसके पेटेंट को 60,000 डॉलर में खरीदा और कुछ रॉयल्टी भी टेसला को दी अब शुरू होती है वेस्टिंग हाउस एंड मैनुफेक्ट्रिंग कमपनी जो एडिसन की बिजली से बहतर थी और कम दाम में मिलती थी अब इस सब के चलते ये कमपनी दिन बदन तरक्षी के मार्क पर तेजी से आगे बढ़ती गई इतना ही नहीं टेसला ने अब अपने अविश्कार को बहतर बना कर अपने जेनरेटर में कुछ ऐसे चेंजिस किये कि अब बिजली न सिर्फ बल्ब बलकि मशीनों को भी चला सकती थी अब यहां से स्टार्ट होती है एक जंग जिसे दे वार ओफ करेंट के नाम से हम सब जानते हैं एडिसन डिरेक्ट करेंट को बहतर मानते थे जो 100 वोल्ट की पावर पर काम करता था लेकिन जिसे दूसरे वाल्टेज में बदलना काफी मुश्किल था तो वहीं टेसला का मानना था कि अल्टरनेटिंग करेंट यानी एसी करेंट बहतर है क्योंकि उसे एक जगह से दूसरी जगह पर आसानी से ले जाये जा सकता है अब दोनों की बीच शुरू होता है एक कॉम्पिटिशन और एडिसन घुस्से के चलते अब टेसला को किसी भी तरह से बरबाद करते ना चाहते थे अब इस जंग को जीतने के लिए एडिसन ने एक प्रोपगेंडा लोगों के मन में फैलाया कि AC करेंट काफी जादा घातक है और ऐसा कहा जाता है कि इसे सिद्ध करने के लिए एडिसन ने AC करेंट देकर कई जानवरों को भी मौत के घात उतार दिया इतना ही नहीं एडिसन ने उस वक्त के प्रेजिडेंट को भी लेटर में AC करेंट के नुकसान के बारे में लिख कर दिया और वो कहते हैं ना के घुस्से और बदले की भावना इंसान को बेहद नीचले स्तर पर गराती है यहां भी कुछ ऐसा ही हुआ इनको जब जेल के कैदियों को सजा देने के लिए कोई सुझाव देने को कहा गया तो इन्होंने उन्हें थोड़ा सा इलेक्ट्रिक शॉक देने को कहा और तो और इस पर अमल भी किया गया और इसका ट्रायल भी हो गया इन्होंने टेसला से बदला लेने के लिए जिल की कैदी पर 1000 वाट का AC करेंट लगा दिया जिसका इंतजाम भी इन्होंने वेस्टिंग हाउस एंड मैनिफेक्श्रिंग कमपनी से ही लिया था ये खबराग कितना फैली और सभी ने टेसला को ही कोसना चालू कर दिया लेकिन टेसला ने हारन नहीं मानी और उन्हें बड़ी महनत के बाद वेस्टिंग हाउस को नाइगरा फॉल्स से एलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने का प्रोजेक्ट मिला एडिसन अभी भी बदले की आग से जूज रहे थे ऐसे में उनकी कमपनी के डिरेक्टर्स ने उन्हें ही कमपनी से बाहर फेक दिया अब एडिसन का घुरूर चकना चूर हो चुका था और वहीं अगर टेसला की बात करे तो जैसे ही उनको भनक हुई कि उनकी कमपनी कर्ज में डूप चुकी है तो उन्होंने अपनी जीवन की सारी जमापूजी को वरकर्स के बीच बाढ़ दिया और अंत के दिने गरीवी में गुजारे दोस्तो देखा आपने टेसला ने मानव सभिता के प्रॉग्रेस के लिए कितना संगर्श किया लेकिन दुर्भाग्य से उन्हें वो सम्वान नहीं मिल पाया जिसके वो हगदार थे तो चलिए दोस्तो आज इसे महान हस्ती के बारे में ज्यादा से ज्यादा लोगों को बताने की कोशिश करते हैं और इसकी शुरुआते से वीडियो को शेयर करके करते हैं उमीद है आज कि हमारी से वीडियो ने आपको कुछ ने कुछ नई जानकरी जरूर दी होगी साथ ही अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें आपका बहुत बहुत शुक्रिया